कुछ हम पर फाइफ में जो कुछ हमें इसमें यह सेंटर पॉइंट पिविट पॉइंट यह आगे हैं अब यहां पर एक फोर्च यह तेट त्री न्यूटन एक फोर न्यूटन और एक यहां पर अप्लाई किया तीन फोर्च अप्लाई हो लिए तो देखिए ये फोर्ज जो अप्लाई हो ली है ठीक है अगर आप देखें मैंने आपको बताया था एक फिगर से आप कन्फ्यूज अगर होते हैं तो ये इस तरीके से एरोस बना लीजे ठीक है ये बना लीजे ये एरोस शो करेंगे क्लॉकवाइस ये कहां आएगे क्लॉकवाइस ये इस तरीके से क्लॉकवाइस मूव कर रहा है ये आगे क्लॉकवाइस यहाँ पर इस हिसाब से आप देखिए कौन सी फोर्स इस क्लॉकवाइस है तो एक तो ये फोर्स है जो क्लॉकवाइस आ रही ठीक दूसरी ये force भी clockwise आईगी लेकिन ये force किस तरह अप्लाई होरी है ये और ये anti-clockwise ठीक तो अगर देखें कर ये दो forces 4 multiplied by 2 और ये unknown force है P multiplied by 2 ये दोनों एक direction में तो इसका turning effect 4 multiplied by 2 पिलस होगा P multiplied by 2 के साथ क्योंकि ये एक direction है कौन सी clockwise तो ये turning effect और ये turning effect आप add कर दें ये तो दोनों turning effect equal होंगे किसके 3 newton multiplied by 6 दुबारा सुनिए 3 multiplied by 6 जो anti-clockwise तो ये आगे आपके पास anti-clockwise 3 multiplied by 6 ये हो गया anti-clockwise ये equal होगा ये नीचे देखें मैं इसको लिख दिया anti-clockwise 3 multiplied by 6 ये equal होगा clockwise moment clockwise moment कौन से है मैं अभी आपको बताया 4 multiplied by 2 4 multiplied by 2 plus P multiplied by 2 तो ये 4 multiplied by 2 plus P multiplied by 2 अब इसको calculate करेंगे 8 इसमें से subtract होगा तो 8 subtract होगा आपके पास value 10 आजाएगी और जो product यहाँ पे रहे गया था 2 वो product की value डिवाइड होके total answer आज़ेगा 5 newton तो इस तरीका से इसमें option number A correct है option A जो इसका correct answer है course number 5